कि अभी जो बारिश हुई है रात से ये ज्यादा हुई है 65 mm से ज्यादा होती है तो अति उर्ष्टी जैसी परिश्टी होती है अभी तो 267 से 300 mm बारिश गिरी है ये बारिश जो है ये कम समय में गिरी है और जो पूरी तरह व्यवस्ता जो है केरिंग कैपेशिती है उससे बहुत जादा कई गुना जादा ये बारिश हुई है और इसलिए रेल्वे के ट्रेक पे भी पानी आया है पॉम्प रेल्वे ने 200 पॉम्प किया है वो पूरी तेजी से काम कर रहे है और पानी फेकने का काम शुरू है और अभी आपने देखा कि ट्रेंड भी अइससा इसा शुरुवात हुई है और रोडबें भी हमने यहां पर देखा सब पाच हजार स्पार इसमें दिखते हैं सब रोड पे अभी ट्रैफिक शू हैं और बियामी सीकी यह इस को करने के लिए पूरी तरह अलर्ट है और सब लोग गाम कर रहे हैं अभी जैसे ही यह मैंने कहा कि यह मिटी रिवर और पॉईसर यह जो है यह इसकी केरिंग का भी सती ॐ बढ़ाने का काम शुरू है अभी साथ पंपिंग स्टेशन बन रहे हैं यह पंपिंग स्टेशन जो है अभी विदाउट ट्रिट्मेंट पानी जा रहे हैं यह कितने सालों से हैं अब जब हमारी सरकार बन गई तब पहले काम हमने वही हाथ में लिया कि सब जगह जो भी हुआ है और इसलिए यह जो भी यह फ्लर्ड के लिए जो सिस्टीम जो उपाई करना है वो सब यह बीमसी और रेलवे और सब लोग मिलकर कर रहे हैं और निश्य तुर्प से उसका आप जो इतनी बारिश होने के बावजूद अभी हमने देखा कि कई रोड तो पूरे पानी इतने तेजी से अब डिश्चार्ज हो रहे है उसका पानी का कि वहां रोड खुले हो रहे है इसलिए इस तन और वेस्टर रोड भी शुरू है अभी सिर्फ हाइड का एक सुचना मिली है अलर्ट मिला है उसमें भी वारिज कम हो रहे तो उसको भी हम ठीक से टेकल कर सकते है हाँ बिल्कुल कोस्टल डीजन के जितने रिस्टिक्ट है हमारे राइगर्ड रतनागिरी और सिंदुदुर्ण ये इसमें और पालघर में भी औरेंज अलर्ट है और एंडियरेप की टीम कोची है अगर जरूत पड़े तो आर्मी नेवी एर्सफोर्स उसको भी इतला किया है उनको भी सुचना दी हुई है वो भी हमारे मदद के लिए हमेशे तेयनात है